Hello everyone, welcome back my YouTube channel Aarti English classes. और हम लास्ट ही टॉपिक को कंटिन्यू करने वाले हैं, that is syntax, जिसे हम जानते हैं Sub-Verb Agreement के नाम से भी, राइट। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें noun, pronoun, adjective, adverb, conjunction, adverb, articles and interjections, ये सारे के सारे जितने भी पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं सारे इंक्लूड होते हैं, राइट। तो इस सीरीज में मैं वर्ब से रिलेटेड वर्ब से रिलेटेड कौन कौन से फैक्ट होते हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो सारे के सारे मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको दे दूंगी, वो आप जाके देख लीजिएगा, राइट। और आज हम करने जा रहे हैं Pronoun. Pronoun आप जानते ही हैं कि कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और यहाँ पे बस मैं आपको केवल वही सारे के सारे फैक्ट्स एक्सप्लेन करने वाली हूँ जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है और रिपीटेड क्वेश्चंस यहाँ से एग्जाम में आते हैं, राइट। तो चलो without any delay let's start the video that is related to rules of pronoun. हाँ, I think आपको पता ही होगा कि what is a pronoun. तो Pronoun वो वर्ड्स होते हैं जो नाउन एंड जो नाउन की जगह पे यूज किए जाते हैं ना। Pronouns are the words that are use in the place of noun. Noun के लिए जो वर्ड्स यूज किए जाते हैं वो Pronoun होता है। तो देखिए यहाँ पे मैं Pronoun के जो टाइप्स होते हैं वो एक्सप्लेन नहीं करने वाली हूँ। आज हम करने वाले हैं personal Pronoun ओनली। और personal Pronoun कितने टाइप्स के होते हैं वो आप देख लीजिए। तो देखिए there are three types of personal pronoun. तो तीन पर्सन होते हैं जिसमें first person, second person and third person. ये तो I think हर किसी ने समझ ही रखा होगा, हर किसी को पता ही होगा। यस ऑफ कोर्स पता ही होगा, अगर नहीं पता तो कोई बात नहीं, आज पता कर लीजिए। तो there are three person, first person, second person and third person. तो ये जो पर्सन होते हैं इनके सब्जेक्टिव केस भी होते हैं एंड इनके ऑब्जेक्टिव केस भी होते हैं। सब्जेक्टिव केस आप देखिए, सब्जेक्टिव केस है आई एंड we, और सेम का इसी का अगर ऑब्जेक्टिव केस है, मीन्स अगर हम इनको एज एन ऑब्जेक्ट यूज करेंगे तो आई का ऑब्जेक्टिव केस होता है मी एंड we का ऑब्जेक्टिव केस होता है अस। इसी तरीके से सेकंड पर्सन होता है यू, यू का सब्जेक्टिव केस यू ही रहता है एंड इसका ऑब्जेक्टिव केस भी यू ही होता है, यानी कि दोनों का subjective and objective case same है। अगर बात करते हैं हम थर्ड पर्सन की, तो थर्ड पर्सन में आ जाता है he, she, they and it. ये एज अ सब्जेक्ट यूज होता है किसी भी सेंटेंस में, लेकिन अगर हम इनके ऑब्जेक्ट की बात करते हैं, अगर हम इन्हें इन एज एन ऑब्जेक्ट यूज करना हो तो ही का ऑब्जेक्टिव केस होता है हिम, शी का ऑब्जेक्टिव केस होता है हर, दे का देम एंड it का इट ही रहता है। तो ये आपको अच्छे से माइंड में सेट कर लेना है कि first person, second person, third person क्या है। अब देखिए, जब मैं अगर अपनी बात बताती हूँ तो मैं हमेशा इनमें बहुत कंफ्यूज रहती थी। मैं मुझे कभी याद ही नहीं होते थे कि फर्स्ट पर्सन में कौन कौन से पर्सन आते हैं, सेकंड में क्या आता है, थर्ड में क्या आता है, हमेशा मैं कंफ्यूज रहती थी। और रियल में बहुत सारे स्टूडेंट आज भी ऐसे हैं जिन्हें मैं पढ़ाती हूँ या फिर जो इंग्लिश के लर्नर्स हैं उन भी आई थिंक कंफ्यूजन में रहते हैं कि वो इनको याद कैसे करे, फर्स्ट पर्सन में क्या आता है, सेकंड में क्या आता है, थर्ड में कौन कौन से है, वो एक रटने वाली बात हो जाती है। देखिए आप रटिए मत, आज के बाद आई थिंक आप इनको रटोगे नहीं कि फर्स्ट पर्सन ये है, सेकंड ये है, थर्ड ये है, ऐसा याद करने की ये रटने की आपको कोई नीड नहीं पड़ेगी। देखिए आप लॉजिक लगा के याद कीजिए, मैं आपको एक छोटा सा लॉजिक बताती हूँ उसके बारे में, बस आप उसे अपने माइंड में रखिएगा तो आपका आज के बाद पर्सन को लेकर सारा का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। फर्स्ट देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया कि फर्स्ट पर्सन में आई एंड वी आता है। फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट यानी कि आपको प्रायोरिटी पे अपने आप को रखना है, यानी कि मैं हूं, सबसे बेस्ट कौन है, तुम बेस्ट नहीं हो, बेस्ट कौन हो है, मैं बेस्ट हूँ, राइट। तो अगर आपने ये कॉन्सेप्ट रखा कि मैं बेस्ट हूँ, यानी कि आपको अपने आप को फर्स्ट नंबर पे रखना है, दूसरे जो है वो सेकंड पे हो, थर्ड पे हो, आई डोंट केयर, राइट। अगर आप अकेले हो तो मैं हूँ, लेकिन अगर हम टीम में हैं तो हम हो जाएंगे हम। तो फर्स्ट, फर्स्ट पे आपको किसको रखना है, मैं को। अगर मैं नहीं है, सिंगुलर है तो मैं फर्स्ट हूँ, और अगर हम ग्रुप में है तो हम सबसे बेस्ट है, तो ये याद रखिएगा। तो फर्स्ट पर्सन पे आप किसको रखेंगे, आई एंड वी को, राइट। सेकंड पे, सेकंड की अगर मैं बात करती हूँ, सेकंड हमेशा सामने वाला होता है, और जो भी हमारे सामने होता है वो होता है यू, तुम, ठीक है, वह नहीं होता सेकंड नंबर पे, कौन होता है, तुम। अगर मैं बात करूंगी तो किससे करूंगी, मैं तुमसे बात करूंगी, और तुमको क्या कहा जाता है, यू। तो याद रखिएगा फर्स्ट पर्सन पे अपने आप को रखिए I and we, second number पे आप रखिए यू को। इट मीन्स जब आप सेकंड नंबर पे यू को रखोगे तो वो कहलाएगा सेकंड पर्सन। इसके अलावा जो भी बचे, ही, सी, दे, इट, वो जितने भी बचे, जो थर्ड है, अच्छा पहले मैं फिर तुम, और लास्ट में कौन बचा, वह, ही, शी, इट, दे, वे सब कौन से नंबर पे रखोगे आप, थर्ड नंबर पे रखोगे। तो ये सीक्वेंस याद रखिएगा, तो आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे कि फर्स्ट पर्सन में क्या आता है, सेकंड में क्या आता है, थर्ड में क्या आता है। आई थिंक ये आपको समझ में आ गया होगा। चलो आगे कंटिन्यू करते हैं। अब चलते हैं फैक्ट की तरफ। देखिए फैक्ट या फिर आप रूल कह लीजिए, रूल क्या होता है, अगर हमें एक सेंटेंस में तीनों ही पर्सन को यूज करना हो, राइट, या फिर हम कह सकते हैं कि तीनों ना यूज करने हो, या फिर हमें एक से ज्यादा दो Pronoun या फिर Pronoun कह सकते हैं दो पर्सन, ठीक है, या तो first person and second person use करना हो सेम सेंटेंस में, या फिर सेकंड पर्सन या फिर थर्ड पर्सन यूज करना हो, या फर्स्ट या थर्ड पर्सन यूज करना हो। इस तरीके से अगर हमें किसी भी सेंटेंस में या तो तीनों ही पर्सन को यूज करना है या फिर किसी भी दो पर्सन को यूज करना है, तो उनका सीक्वेंस होता है एक, वो सीक्वेंस आपको याद रखना है। एग्जाम में एरर में आता है, और बहुत ज़्यादा मैंने पिछले जो सारे के सारे क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको एनालिसिस किया है उनका, तो उठा के देखा है कि यहाँ से क्वेश्चन आया ही हुआ है। तो देखिए सीक्वेंस क्या होता है, तो सीक्वेंस का रूल होता है, वो देख लीजिए आप। देखिए, यदि एक सेंटेंस में अलग अलग पर्सन के सिंगुलर पर्सन दिए गए हो, है ना, सिंगुलर Pronoun. अब देखिए सिंगुलर Pronoun क्या है, यहाँ पे आई जो है वो सिंगुलर Pronoun है, वी इसका प्लूरल प्लूरल है, राइट। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं सिंगुलर Pronoun की तो आई है। यू जो है वो सिंगुलर भी होता है, प्लूरल भी होता है, वो हम एक पर्सन के लिए भी यूज कर सकते हैं एंड दो या दो से ज्यादा के लिए भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करती हूँ तो he and she singular person है एंड इट भी सिंगुलर पर्सन है, तो दे जो है वो प्लूरल है। तो अगर बात करती हूँ सिंगुलर पर्सन की, I first person I, second person you and third person he, she and it, ये तीनों सिंगुलर नंबर होते हैं। अगर क्या होता है कि किसी भी सेंटेंस में ये तीनों या फिर कोई दो पर्सन दिए जाते हो और वो भी सिंगुलर दिए जाते हो, तो आपको इनका सीक्वेंस रखना है सेकंड, थर्ड एंड फर्स्ट, यानी कि सबसे पहले आपको सेकंड पर्सन रखना है, आफ्टर दैट आपको थर्ड पर्सन रखना है एंड सबसे लास्ट में आपको फर्स्ट पर्सन रखना है। लेकिन आपको याद रखना है कि अगर वो सिंगुलर पर्सन है तो तब आपको ये सीक्वेंस याद रखना है second, third and first, right. और एक और फैक्ट होता है जहां पे गुड मैनर्स दिखाए जाते हैं या फिर कोई पॉजिटिव फैक्ट होता है, तो तब ही हम इस सीक्वेंस को लेके चलते हैं, second, third and first. Example देखिए, आई थिंक आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। यू, शी एंड आई, देखिए यहाँ पे ये सेकंड पर्सन है, ये थर्ड पर्सन है एंड आफ्टर दैट आई है। एग्जाम में क्या करेंगे, आई को स्टार्टिंग में देंगे, फिर सेकंड को दे देंगे, फिर थर्ड को दे देंगे, या फिर ऐसा हो सकता है कि पहले शी को दे देंगे, फिर आई को दे देंगे एंड आफ्टर दैट यू को दे देंगे। इस तरीके से इनके सीक्वेंस को गड़बड़ करके देंगे, लेकिन आपको माइंड में इनके सीक्वेंस को अच्छे से सेट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे है you, she and I ate apples, तुमने, उसने और मैंने एप्पल्स खाए। अब देखिए तीनों ही सिंगुलर पर्सन है, यू भी सिंगुलर यहाँ पे यूज हुआ है, शी थर्ड पर्सन का शी यहाँ पे सिंगुलर यूज हुआ है एंड फर्स्ट पर्सन का आई भी यहाँ पे सिंगुलर ही यूज हुआ है। और पॉजिटिव फैक्ट है, पॉजिटिव फैक्ट क्या है, हमने एप्पल्स खाए, इनने ये जितने भी you, she and I ate apples, right. तो जब ऐसा सीक्वेंस आए, पॉजिटिव फैक्ट हो और सिंगुलर नंबर दिए जाए, ये पहला रूल यही है, तो तब हम यूज करेंगे ये वाला sequence, second, third and first. और ये एक और एग्जांपल ले लीजिए, ही एंड आई, यहाँ पे हमने केवल दो ही पर्सन यूज किया है, he and I are partners, वह और मैं पार्टनर्स है। तो देखिए ये भी सिंगुलर नंबर है थर्ड पर्सन का, ये फर्स्ट पर्सन का सिंगुलर नंबर है। बस जब ये भी फर्स्ट, ये भी सिंगुलर नंबर है और ये भी सिंगुलर नंबर है, सीक्वेंस आप याद रखिएगा, पॉजिटिव फैक्ट है, पार्टनर्स की बात हो रही है, कोई निगेटिव, कोई बैड हैबिट या कुछ यहाँ पे नहीं बताया गया है, किसी तरह का कोई निगेटिव फैक्ट नहीं है, पॉजिटिव फैक्ट है। तो बस आप ये सीक्वेंस याद रखिएगा कि ही एंड आई, यानी कि ये सेकेंड हो गया एंड ये फर्स्ट हो गया, सॉरी ये थर्ड हो गया है एंड ये क्या हो गया है, आई हो गया है, फर्स्ट पर्सन हो गया। सेकंड पर्सन यहाँ है नहीं, जरूरी थोड़ा है कि तीनों ही पर्सन आए सेम सेंटेंस में, बस ये आपको रूल याद रखना है। अब देखिए सेकंड फैक्ट, अगर किसी सेंटेंस में, ठीक है, ये तो ये तो गुड मैनर्स को दिखा रहा था और सिंगुलर सब्जेक्ट को यानी कि सिंगुलर पर्सन को दिखा रहा था। अब यहाँ पे अगर किसी सेंटेंस में मिस्टेक दिखाई गई हो, कोई एरर आ जाए, कोई क्राइम दिखाया जाए, है ना, वाइसेस, वाइसेस होते हैं अवगुण, किसी के अवगुण दिखाए जाए या फिर बैड मैनर्स दिखाए जाए, राइट, कौन कौन से, मिस्टेक आ जाए, एरर आ जाए, क्राइम, वाइसेस, बैड मैनर्स, तो तब हम यूज करते हैं ये वाला sequence, first person, second person and third person. याद रखिएगा, अगर ये सारे के सारे कुछ भी कुछ भी फैक्ट अगर हमें शो होते हैं सेंटेंस में तो तब हम first, second and third person वाला सीक्वेंस याद करेंगे। सेकेंड फैक्ट, प्लूरल Pronoun. अगर किसी भी सेंटेंस में प्लूरल Pronoun आ जाते हैं, देखिए यहाँ पे प्लूरल Pronoun अगर वी आ जाए, यू का तो यू ही रहेगा और यहाँ पे दे आ जाए, तो अगर किसी सेंटेंस में प्लूरल Pronoun आते हैं तो भी सीक्वेंस यही रहता है, याद रखिएगा, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड। तो देखिए example, you and they are criminals. तो देखिए यहाँ पे निगेटिव फैक्ट की बात हुई है, तो देखिए यहाँ पे आया है स्टार्टिंग में second person and after that आया है थर्ड पर्सन। वाई? मैंने क्या बताया था अभी आपको कि अगर कोई नेगेटिव फैक्ट हो या कोई क्रिमिनल्स या फिर बैड मैनर्स दिखाया जाए तो सीक्वेंस रहेगा हमारा first person, second person and third person. और यहाँ पे दूसरा रूल भी अप्लाई हो सकता है, वाई? बिकॉज प्लूरल Pronoun है दोनों, यू भी प्लूरल यहाँ पे मानेंगे एंड हम दे तो ऑलरेडी प्लूरल है ही, तो यही रीजन है कि हमने यहाँ पे क्या यूज किया है, ये वाला सीक्वेंस यूज किया है, बिकॉज यहाँ पे कह सकते हैं कि वाइसी दिखाया गया, क्रिमिनल्स एक बैड मैनर दिखाया गया है, तो इस वजह से हमने यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड वाला सीक्वेंस फॉलो किया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, वी, यू एंड दे, मैंने तीनों Pronoun यूज किए हैं यहाँ पर, we, you and they are students. अब देखिए ये तो पॉजिटिव फैक्ट है, आप कहोगे कि मैम ये तो पॉजिटिव फैक्ट है, कोई नेगेटिव फैक्ट इसमें है ही नहीं। यस, बट आपको ये फैक्ट याद रखना है क्योंकि यहाँ पे तीनों पर्सन प्लूरल है, वी भी प्लूरल है, यू भी प्लूरल है एंड दे भी प्लूरल है। तो जब तीनों ही सब्जेक्ट, तीनों पर्सन प्लूरल आते हैं, तीनों पर्सन के, तब भी हम यही सीक्वेंस रखते हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। तो देखिए ये फर्स्ट पर्सन है, ये सेकंड पर्सन है एंड ये थर्ड पर्सन है, तो ये हो जाएगा सेकंड वाला रूल अप्लाई हो गया यहाँ पे। एक और एग्जांपल आप देख लीजिए, I and he spoiled the party. अब देखिए यहाँ पे पार्टी स्पॉइल्ड होने की बात हो रही है, यानी कि कोई गलत काम किया है, है ना, तो इट मीन्स बैड मैनर या आपने कोई मिस्टेक किया, बहुत बड़ी मिस्टेक की है आपने क्योंकि आपने पार्टी को स्पॉइल किया है, ठीक है। तो जब यहाँ पे बैड मैनर शो किया गया है, एक तरीके से एक मिस्टेक को शो किया गया है, तो जब मिस्टेक को शो किया गया है तो वही वाला हम सीक्वेंस रखेंगे, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। तो थर्ड पर्सन इसमें है, इसमें सेकंड पर्सन है ही नहीं सेंटेंस में, तो क्या हो जाएगा, सेकंड पर्सन को अलग हटा देंगे तो first person and third person आ जाएगा। तो I first person and after that he third person spoil the party. Most important है, एग्जामिनर का फेवरेट है इनफैक्ट। ये सीक्वेंस आप अपने माइंड में अच्छे से सेट कर लीजिए।
आपको ये एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इस तरीके से देखो कैसे सेंटेंस को दिया जाएगा, ऐसे दिया जाएगा, यहाँ पे लिख दिया जाएगा ही एंड, स्टार्टिंग में लिखेंगे he and I, he and I spoil the party. अब आपको देखने में कुछ अटपटा तो नहीं लगेगा, आपको लगेगा कि इसमें मिस्टेक क्या है, मिस्टेक तो इसमें कुछ है ही नहीं। क्यों? क्योंकि आपको सीक्वेंस का नहीं पता कि यहाँ पे एक नेगेटिव फैक्ट की बात हो रही है, तो आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए। तो अगर ऐसे दिया एग्जाम में तो आपको स्टार्टिंग में आई लिखना है एंड आफ्टर दैट ही, या फिर जो भी पर्सन सेकंड पर्सन दे दिया तो सेकंड पर्सन आप यूज कर दीजिएगा और सेंटेंस को करेक्ट कर दीजिएगा। एरर फाइंडिंग में ये टॉपिक मोस्ट फेवरेट है एग्जामिनर का। तो आई थिंक ये पर्सन को लेकर आपको सारा का सारा का सारा कंफ्यूजन दूर आपका हो गया होगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.